हलो गाईज आज मां मैक्रोनी चिकेन शुप बनाव दैचु ये रे रपर्ति किर्या दिनो ला मैं ले येहां येवटा गईरू पट लिये र एसमा तेल रहें तेल ताती सके गोच मां एसमा अब चिकेन आड़ गर दैचु आड़ गरी सके पची हल्का ब्राउन होंजेल सम्मा चलाएर पकाऊं एसलाई हल्का ब्राउन बई सके कुछ अब एसमा मा जिंजर गार्लिक पेस्ट आड़ गर दैचु एसलाई पनी एक मिनड़ सम्मा चलाऊं मैं ले एहां सूप को लागी बेजीटेबल रा पास्ता बनी रेड़ी गर दैचु पास्ता बोल बैराई कुछ अब एसमा मा थोरे बाटर रा मईदाय आड़ गर चु बाटर रा मईदाय मिक्स करे बनी चाएं एसले सुप थीक गराऊना एल्प गरचा इसले राम्र संगा चलाऊं परचा राम्र संगा चलाऊं अलाई एहाँ बाटर सुखा बाएर जलना सक्षा बनेर मैले याँ अट वाटर यूज गर देए राम्र संगा चलाऊं अकुछु मईदालाई डल्लो नपन्ने गरी चलाऊं अला अवा एसमा मा थोरे बेशार आड गरचु एदे अजर रूले बेशार आड न गरदा बने उन्छ मईले चाई कलर को लागी थोरे आड गरएकुछु गरी शके पची दुई कप जाती पाने आले रा एक छिने लाए पकाउं यो पाकी शके पची एसमा मज जीरार दने आको दुलो आड गरचु थोरे नून आड गरचु रा थोरे मरीच को दुलो बने आड गरचु मईले गरी शके पची राम्र संगत चलाई देऊं तेसलाई अनि बेजिटेबल आड गरऊं बेजिटेबल हजुर को गरमा जे च तेई यूज गरन सकनों च मईले मसंगत जे थियो तेई आड गरें अब एसलाई एक चिन छोपेर पकाई सके पची अब एसमा पास थाए आड गरूं रएक चेटी राम्र संगा चलाई देम एसलाई अब एहां अचुर अरूले सुप कती चाइन छ तेई अनुसार पानी आड गरनू अला मईले एहां 4-5 कप पानी यूज गरेको छू अब एसलाई छोपेर 10-15 मिनेट पकाई मईले अब यूज शुप पाकी सकेको छा मईले लास्टामा थोरे ग्रेन चिल्ले आड गरेको छू एदि अजुर अरूलाई फिरो मन पर्दाइन पने आड ना गरता पनी होंच अब यू खाना को लागी रेडी वाई सकेको छा यू एकदम हेल्दी बनी होंच अजुर अरूले डीनर को रूप महाना पनी सकनोंच अनि आज अको वीडियो कस्त लागेव हेरे रपर्ति क्रिया दिनु ओला रशुजाप सल्लाहा वाई कमेंट गरना नविर्शिनु ओला धन्यवाद अन्यवाद